जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर यहाँ पर गोविंद वल्लभ पंत जी से संबंधित। वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। गोविंद वल्लभ पंत जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, उससे पहले हम आपके लिए बता दें कि सेल्फ स्टडी क्लासेस लेकर आया है आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स है, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज बहुत ही कम दामों में। तो आपको self study classes app download करना है प्ले स्टोर से और यहाँ से आप जो भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं वह कोर्स आप परचेस करें। Twenty twenty test series free करवाई जाती है आपके लिए यहाँ पर सप्ताह में दो दिन, तो इस टेस्ट सीरीज से भी अवश्य जुड़ें। हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज होती है, तो self study classes app download कर लें प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी में लग जाएं। गोविंद वल्लभ पंत जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन है कि गोविंद वल्लभ पंत मूल रूप से हैं, ये उपन्यासकार, नाटककार, कहानी या आलोचक माने जाते हैं। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, नाटककार। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, गोविंद वल्लभ पंत का जन्म कब हुआ, ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर दो, गोविंद वल्लभ पंत का जन्म कब हुआ। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर अठारह सौ सतासी ईस्वी, विकल्प नंबर एक सही आंसर है। गोविंद वल्लभ पंत का कौन सा नाटक है जिसका अनेक बार मंचन हुआ? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है तीन और तीन का राइट आंसर है आपका अंतःपुर का छिद्र, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है जिसका अनेक बार मंचन हुआ है। क्वेश्चन नंबर चार है, अंतःपुर का छिद्र नाटक किस मंचन पर स्वयं जवाहरलाल नेहरू भी पधारे थे? तो यहाँ पर बताना है अंतःपुर का छिद्र नाटक के किस मंचन पर स्वयं जवाहरलाल नेहरू भी पधारे थे। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि स्वावा मंचन। स्वावा मंचन आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। गोविंद वल्लभ पंत के किस पात्र का संपादन, गोविंद वल्लभ पंत ने किस पत्र का संपादन किया था? तीव्र हिमालय, तीव्र घाटी हिमालय या पिघलता हिमालय। तो इन्होंने जो पत्र का संपादन किया था पिघलता हिमालय, विकल्प नंबर डी आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है, गोविंद वल्लभ पंत का समस्यात्मक नाटक सुजाता सबसे पहले किस नाम से प्रकाशित हुआ था? सुजाता जो है पहले किस नाम से प्रकाशित हुआ था? क्वेश्चन नंबर छः है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और राइट आंसर है सुहाग बिंदी, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। गोविंद वल्लभ पंत ने किस पत्रिका का संपादन किया था, ये आपके लिए बताना है। निकष, नवीनतम, अभ्युदय, तांडव। तो क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि नवीनतम आपका राइट आंसर होगा। गोविंद वल्लभ पंत का नाटक है अंगूर की बेटी, गंगा का बेटा, लहरों की बेटी या रोटी और बेटी। इनका आपके लिए नाटक बताना है गोविंद वल्लभ पंत का। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। गोविंद वल्लभ पंत का नाटक है अंगूर की बेटी। क्वेश्चन नंबर नौ पूछा है, गोविंद वल्लभ पंत का उपन्यास है अंगूर की बेटी, कागज की नाव, काशी का जुलाहा या फिर राजमुकुट। इनकी आपके लिए इनका उपन्यास बताना है गोविंद वल्लभ पंत का, तो कागज की नाव इनका उपन्यास माना जाता है। क्वेश्चन नंबर दस क्या पूछा, देखिए गोविंद वल्लभ पंत के इस नाटक में पन्ना धाय के पुत्र बलिदान की कथा का वर्णन है, तो किस में वर्णन है? तो आपके लिए वह आपको वह नाटक बताना है, वह कौन सा नाटक है जिसमें पन्ना धाय के पुत्र बलिदान की वह कथा का वर्णन है, तो राजमुकुट आपका सही आंसर होगा। गोविंद वल्लभ पंत के इस नाटक में परित्यक्ता नारी की मनः स्थिति एवं सामाजिक स्थिति का चित्रण है, वह कौन सा नाटक है गोविंद वल्लभ पंत का? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है वह राइट आंसर यहाँ पर विकल्प नंबर क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सी यानी कि सिंदूर की बिंदी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका बारह यहाँ पर पूछा है, गोविंद वल्लभ पंत के इस नाटक में मद्यपान की समस्या का चित्रण है, तो वह कौन सा नाटक है? सुहाग बिंदी है, सिंदूर की बिंदी है, वरमाला है, अंगूर की बेटी है, जिसमें मद्यपान की समस्या का चित्रण है, तो राइट आंसर है अंगूर की बेटी। विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। गोविंद वल्लभ पंत का मार्कंडेय पुराण पर आधारित नाटक कौन सा है? क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि वरमाला आपका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सा नाटक गोविंद वल्लभ पंत का नहीं है? देखिए नहीं पूछा है तो नहीं में आपका हो जाएगा कौन सा नहीं है, प्रायश्चित। प्रायश्चित आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सुजाता उपन्यास जो है कब प्रकाशित हुआ था? उन्नीस सौ उनतालीस, चालीस, इकतालीस या बयालीस ईस्वी में। तो सुजाता उपन्यास कब प्रकाशित हुआ था ये पूछा है, तो उन्नीस सौ चालीस ईस्वी आपका राइट आंसर यहाँ पर है। इनमें से गोविंद वल्लभ पंत का उपन्यास कौन सा नहीं है? देखिए यहाँ पर भी आपसे नहीं पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सोलह है, इनमें से कौन सा उपन्यास जो है गोविंद वल्लभ पंत का नहीं है? तो वीरांगना यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। अंतःपुर का छिद्र उपन्यास का प्रकाशन वर्ष क्या है? क्वेश्चन नंबर सत्रह है और सत्रह का आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर। क्या है राइट आंसर? बिल्कुल सही, विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है कि अंतःपुर का छिद्र उपन्यास का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ चालीस ईस्वी, विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखिए गोविंद वल्लभ पंत जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप डाउनलोड करें जहां पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है और यहां पर ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज भी सप्ताह में दो दिन फ्री करवाई जाती है हिंदी साहित्य की, तो इस टेस्ट सीरीज से भी अवश्य जुड़ें। तो प्ले स्टोर पर जाइए, self study classes app download करिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। सर सब सर सब पब्लिकेशन कई माला वस्तुनिष्ठ की ये बुक है और सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।